नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को। दोस्तों, महू अकोला गेज कन्वर्जन में गुड़ी स्टेशन से ताज़ा अपडेट निकलकर सामने आई है। ये आप देख रहे हैं स्टेशन बिल्डिंग और जो प्रशासनिक ऑपरेटिंग भवन है उसका निर्माण कार्य यहाँ पर ज़ोरों से चल रहा है। काफ़ी ऊंचा यह भवन बनाया जा रहा है, ज़मीन से अच्छी हाइट लेकर इसको बनाया जा रहा है। साथ ही ट्रैक भी काफ़ी अच्छी हाइट लेकर ही बनाया जा रहा है। इसमें पैनल बिल्डिंग के साथ में स्टेशन मास्टर केबिन और अपना टिकट काउंटर आदि रहेगा तथा यहीं से एक प्लेटफार्म जो फ़िलहाल में बनाया जा रहा है वह निर्माण कार्य भी तेज़ गति से चल रहा है और इसका जो कार्य है यह वर्ष के अंत तक पूरा हो सकता है। परंतु मीडिया में जो रिपोर्टें आ रही है कि सेक्शन का CRS दिसंबर में किया जा सकता है, उस लक्ष्य से तो फ़िलहाल में यह सेक्शन पीछे चल रहा है। वह क्यों, यह हम आपको आगे बताएंगे। ये आप देख रहे हैं गुड़ी स्टेशन की बिल्डिंग का निर्माण कार्य जोरों से चल रहा है। हमारे भाई रोशन मंसूरी जी हमें समय समय पर यहाँ की ताज़ा अपडेट्स से अवगत कराते रहे हैं। उनके द्वारा यह बहुमूल्य वीडियो अपडेट हमें भेजी गई है, जिसको हम आप सबके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। प्लेटफार्म के लिए ट्रैक बिछाने के लिए स्लीपर अतिरिक्त यहाँ पर रखे हुए हैं। साथ ही जो फाइबर केबल और जो बॉक्स वगैरह रहते हैं वह यहाँ पर आ चुके हैं, जो ट्रैक के साथ में सिग्नलिंग और ट्रैक से संबंधित उपकरण आदि इसमें फिट किए जाते हैं। ताकल स्टेशन तक रेलवे के द्वारा पुराना ट्रैक बिछाया गया था तथा उसको बाद में 260 मीटर लंबाई के ट्रैक से रिप्लेस किया गया, लेकिन गुड़ी स्टेशन पर सीधे 260 मीटर लंबाई वाला ही ट्रैक बिछाया गया है तथा ये आप देख रहे हैं खंडवा एंड है और हमारे पीछे अकोला जाने वाला सेक्शन है। इस पूरे गेज कन्वर्जन में काफ़ी उतार चढ़ाव समय समय पर देखने पर मिले हैं। गुड़ी स्टेशन पर काफ़ी ज़्यादा जगह उपलब्ध है, यहाँ पर दूसरा ट्रैक भी आसानी से बिछाया जा सकता है, लेकिन फ़िलहाल में एक ही ट्रैक बिछा दिया गया है। और जैसा कि लग रहा है कि इस सेक्शन में अभी मीडिया रिपोर्टों के हवाले से पता चला है कि करीब आठ किलोमीटर का जो सेक्शन है उसमें कार्य काफ़ी पीछे चल रहा है। वह है गुड़ी से लगा के आमला खुर्द वाला सेक्शन। जैसा कि हम बात कर रहे थे कि इस पूरे गेज कन्वर्जन कार्य में काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं। पहले महू से सनावद वाले सेक्शन में अलाइनमेंट, जो सेक्शन काफ़ी ख़तरनाक स्थिति पर मौजूद है, पुराना वाला, उसकी वजह से बदलना पड़ा। और ऐसा ही कुछ हमारे खंडवा से अकोला के बीच में आमला खुर्द से अकोट का सेक्शन है, उसमें भी मेलघाट टाइगर रिजर्व की वजह से अलाइनमेंट चेंज करना पड़ा, जिससे कि करीब 50 किलोमीटर की एक्स्ट्रा दूरी दोनों सेक्शनों में बढ़ चुकी है।
अब जबकि बाधाएँ दोनों सेक्शनों की दूर हो चुकी है, टेंडर खुलने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। तो वर्ष के अंत तक दोनों जो डाइवर्टेड सेक्शन है उनमें कार्य शुरू किया जा सकता है। अभी फ़िलहाल में आमला खुर्द से अकोट के बीच में परिवर्तित मार्ग का फाइनल लोकेशन सर्वे अंतिम दौर में चल रहा है, जल्दी ही वह पूरा किया जा सकता है। जैसा कि हमने बताया कि इस सेक्शन की डेडलाइन दिसंबर 2023 की है और इस दिशा में जो कार्य था वह टाकल स्टेशन के पास में ट्रैक धंसने से प्रभावित हुआ था। उससे करीब एक हफ्ते से ज़्यादा समय उस ट्रैक को फिर से अपनी जगह पर बिठाने में लग गया और उसकी भी सुरक्षा से संबंधित जो कमियां थी वह भी सेक्शन में सामने आई थी। ऐसी पुनरावृत्ति ना हो इसलिए जो संबंधित एजेंसी है उसके द्वारा और दक्षिण मध्य रेलवे के द्वारा पूरी सावधानी से कार्य किया जा रहा है और उम्मीद है कि ऐसी घटना दोबारा इस सेक्शन में ना घटे और पूरी तत्परता से कार्य किया जा रहा है। ये आप देख रहे हैं गुड़ी स्टेशन का प्लेटफार्म बनाया जा रहा है, इसके पीछे ही स्टेशन बिल्डिंग भी बनाई जा रही है, जिसका नज़ारा हमने आपको वीडियो की शुरुआत में दिखाया था। करीब 600 साढ़े छः सौ मीटर लंबाई का यह प्लेटफार्म बनाया जाएगा, सिंगल प्लेटफार्म रहेगा। क्रॉसिंग के लिए अभी कोई व्यवस्था यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन जैसे कि यहाँ पर जगह ज़्यादा मौजूद है तो एक और ट्रैक आसानी से यहाँ पर बिछाया जा सकता है, जिससे कि ट्रेनों को क्रॉसिंग दिया जा सके। गुड़ी से खंडवा के बड़े पुल पूर्व में ही बन चुके थे, साथ ही पुलियाओं का भी काम वहाँ पर हो चुका है, जिसके कारण टाकल स्टेशन से लगा के गुड़ी आउटर तक जो ट्रेन आई थी ट्रैक डालने वाली, वह सफलतापूर्वक आ गई थी। वहीं सेक्शन में विद्युतीकरण के कार्यों की अभी शुरुआत नहीं हुई है, जिसको देखते हुए क्षेत्र के सांसद श्री पाटिल जी ने रेल मंत्री को पत्र लिखकर विद्युतीकरण भी गेज कन्वर्जन के साथ में ही कराने की मांग की थी। देखते हैं अब आगे क्या होता है। बहरहाल आपने यह देखा कि गुड़ी स्टेशन के कार्यों की क्या स्थिति है, साथ ही जो सेक्शन है इसमें विभिन्न जगहों पर कार्य क्या चल रहे हैं। हमने समय-समय पर आपको इसके बारे में जानकारी अपने चैनल के माध्यम से दी है। साढ़े छः साल से भी अधिक समय गुजरने के बाद में अब जाकर यहाँ पर यह ट्रैक बिछा है और सब कुछ ठीक रहा तो खंडवा से गुड़ी तक का जो सेक्शन है इस पर टेस्टिंग पहले की जा सकती है, इसके पश्चात आमला खुर्द का नंबर आ सकता है। इस बारे में आप अपनी राय हमें ज़रूर दें। आप सभी का धन्यवाद।